दोस्तों नमस्कार स्वागत आप सभी का mgv study point youtube चैनल में तो दोस्तों mix question series number 21 और यह series है यह computer की series है तो आज हम बात करेंगे computer की series में mcq type k total 25 question है और आज का हमारा topic है यह ms powerpoint है तो आज हम बात करेंगे powerpoint से समन्दित इन 25 question जो सभी प्रिक्षाओं के लिए important question है और UPPCL JMRC exam based दे यह question है तो जरूर इस video को last तक देखे like share भी करें और अभी तक अपने youtube channel को subscribe नहीं किया है तो जरूर इसको subscribe भी करें अपने friends को भी forward करते रही है तो चलते हैं बात कर लेते हैं आज के हमारे question first की question first में आपसे पूछा जा रहे है कि यहां पे रिकिस्तान दिया गया है और यह एक प्रस्तूती कारिये करम है तो यहां पे प्रस्तूती जो की presentation से जमन्दित है और यहां पे हमारा इंसर है option c ms power point ms power point एक प्रस्तूती कारिये करम है एक presentation program है और चलते हैं बात करते हैं next question की तो next हमारे पास question number है second और question second में अगर हम बात करें तो यहां पे अपके सामने है निमन में से कौन सा अनुभाग slide layout में मौझूद नहीं है तो यहां पे आपको option दे रखे हैं चार A, B, C, D और इन चारों option में आपको देखने है कि कौन सा आप जो पारट है कौन सा option है वो layout में मौझूद नहीं होता है तो यहां पे option D animation animation है यह layout में मौझूद नहीं होता है और चलते हैं बात करते हैं आगे हमारे पास question number है 3 तो question 3 वीडियो को like share जरूर करें और चैनल को subscribe नहीं किया तो जरूर इसको subscribe भी कर ले और forward भी करते रही है question 3 MS PowerPoint का वेद संसक्रण कोन सा नहीं है तो आपसे option में से दिये गए option में से पूछा जा रहे है कि MS PowerPoint का एक वेद संसक्रण नहीं है और वो कोन सा नहीं है तो यहां पे हमारा insert option D MS PowerPoint 1920 MS PowerPoint 1920 यह एक वेद संसक्रण नहीं है और MS PowerPoint 2003 MS PowerPoint 2007 MS PowerPoint 2010 यह सभी वेद संसक्रण है और अब हम चलते हैं next question की बात कर लेते हैं तो next question number है 4 question 4 में times new roman crimbia aerial का उधारण है तो आपसे यहां पे पूछा जा रहे है कि एक तो times new roman crimbia aerial यह सभी है यह हमारा option number A font 40 है यह सभी font है यह जो option A हमारा सही है यह सभी font 40 के उधारण है और अब हम चलते हैं बात करते हैं तो आगे हमरे पास question number है 5 और question 5 में पहले हम question को read करते हैं तो यहां पे default powerpoint A मानक layout क्या है तो default by default यह नहीं जो प्राथ्मिक तोर पे powerpoint का जो layout होता है वो क्या है और चलते हैं देखते हैं हमरे पास option तो option आपके सामने है और यहां पे आपका answer है B सिर्शक slide यह एक default powerpoint layout है सिर्शक slide और चलते हैं आगे मारे पास question number है next is 6 number question 6 में आपसे जो पूछा जा रहा है तो इसमें से हम बात करेंगे question 6 की चैनित पार्ट को केंदर में रखने के लिए shortcut कुंजी है तो बात कर रहे हैं MS powerpoint की और उसमें जो selected text होता है जो meter होता है उसको अगर हम केंदर या center में रखने के लिए कौन सी कुंजी का यूज कर करते है shortcut के लिए तो यहां पर हमारे पास control plus e control plus e का यूज करके हम select पार्ट को के अंदर में रख सकते हैं shortcut कुंजी है और चलते हैं बात करते हैं तो आगे मारे पास question number 7 question 7 यहां पर question 7 में आपके सामने screen पे है ms powerpoint में किस परकार का दरसे मोजूद नहीं है तो आपको क्या करना है कि जो ms powerpoint में दरसे मोजूद नहीं हो बताना है option आपके सामने है और यहां पे आपका answer है option a चरम animation चरम animation है यह ms powerpoint का दरसे नहीं है और चलते हैं बात करते हैं तो आगे मार पर नेक्ट कोशन नंबर है एट कोशन एट में बात करेंगे तो इससे पहले वीडियो को लाइक जुरूर कर दीजिएगा अभी तक लाइस नहीं किया है तो एमेस पावर पॉइंट में कौन सी सुवीधा नहीं है आप से पूछा जा रहे कि एमेस पावर पॉइंट में इन में से कौन सी सुवीधा नहीं होती है जो यहां पे आपको सकते हैं यह उसमें उपलब फीचर है और बात करते हैं तो आगे मारे पास question number है 9 question 9 इन में से कौन सा power point का द्रसे नहीं है आप से नहीं वाला पूछा है कि power point का जो द्रसे नहीं है वो कौन सा है और यहां पे हमारा answer option D रूप रेखा द्रसे रूप रेखा द्रसे यह power point का द्रसे नहीं है चलते हैं बात करते हैं तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो जरूर लाइक करें आप जो एक लाइक होता है वो हमें इतनी energy देता है कि next वीडियो हम बहुत जल्दी त्यार करते हैं तो question 10 की बात करें तो power point प्रस्तूती का विस्तार क्या है power point जो है तो इसमें हमारे पास जो power point है और यहां पे हमारा answer option B dot ppt dot ppt यह power point प्रस्तूती का विस्तारन है और चलते हैं बात करते हैं तो आगे हमारे पास question number है 11 और question 11 में आपसे पूछा जा रहा है कि power point presentation में नई file ने बनाने के लिए sort cut की क्या है यदि आप power point में presentation त्यार करना चाहते हैं और नई file त्यार करने के लिए आपको documentary open करनी है तो किस sort cut की का use करेंगे ताकि आप एक नई file बनाने का जो file खोल सकते हैं तो यहां पे हमारे पास जो answer प्रश्वर है यह option यह control plus N है control plus N से power point presentation त्यार करने के लिए एक नई file बनाने के लिए open करने के लिए नई file open करने की shortcut की है और चलते हैं बात करते हैं तो आगे मारे पास question number है कि आगे मारे पास question number है टुवेलो कुस्वेलो में run dialogue box में power point खोलने के लिए type करें यदि हम run dialogue box जो power point में खोलना चाते हैं तो हम क्या type करेंगे और यहां पे हमारे answer है power mate पावर मेंट टाइप करने से run dialogue box है वो power point में खुल जाता है और चलते हैं इसी के साथ में बात करते हैं तो आगे मारे पास question number है 13 question 13 में presentation बनाने के लिए किस प्रोग्राम का उप्योग किया जाता है तो यहां पे हम बात कर रहे है presentation बनाने के लिए और जिस प्रोग्राम का उप्योग किया जाता है यूज किया जाता है वो हमारा option बी power point है presentation बनाने के लिए हम power point program का यूज करती है power point में विभिन परकार के presentation तियार कर सकते हैं जैसे slide show है और अब हम चलते हैं बात करते हैं तो आगे हम रपास question number है question 14 में वरतमान प्रस्तूती में एक slide समलित करने के लिए sort cut कुझी क्या है कि आपके पास already a के जो present tension क्यार है लेकिन अगर आप उसमें एक नई जो slide है उसको add करना चाते है समिल करना चाते है तो sort cut कौन सी कुझी आप यूज करेंगे जिससे आप अपने present tension त्यार किये हुए में एक नई file नई slide एड कर सकते हैं तो हमारा answer option b control plus m control plus m जो sort cut की यूज करके हम power point के present tension त्यार में एक नई file एड कर सकते हैं और चलते हैं बात करते हैं तो आगे मारा पास question number है 15 question 15 में किस menu में action बटन का विकलप है अगर हम बात करें action बटन कहा है या कौन से विकलप में तो menu में है तो यहां पे हमारा answer है slide show slide show menu में action बटन का विकलप दिया होता है और चलते हैं बात करते हैं तो आगे मारा पास question number है 16 और question 16 में अगर बात करें तो powerpoint slide में speaker notes बनाने के लिए किस विकलप का उपयोग किया जाता है कि अगर हम powerpoint की slide त्याज कर रहे हैं और उस slide में speaker notes बना रहे हैं यदि आप speaker notes बना रहे हैं तो किस विकलप का उपयोग करें तो यहां पे हमारा answer है option D notes और option D notes विकलप का परियोग करके हम speaker notes बना सकते हैं यह powerpoint slide की बात कर रहे हैं और चलते हैं बात करते हैं तो आगे मारा पस question number है 17 question 17 में आप slide show को केसे रोक सकते हैं यदि आप powerpoint में कोई slide show कर रहे हैं और उस slide show को रोकना चाते हैं तो option B escape button को दबा करके हम उस file को रोक सकते हैं escape button से हम उस file को रोक सकते हैं और चलते हैं बात करते हैं तो आगे मारा पस question number है 18 question 18 में slide प्रस्तूती के दोरान एक के बाद एक hyperlink का chain केसे करें कि अगर आप slide प्रस्तूती करण दे रहे हैं और उसी समय अगर आपको hyperlink का chain करना है तो केसे करेंगे और यहाँ पे हमारा answer है टेब option C tape button के माध्यम से या tape button का परियोग करके हम slide प्रस्तूती करण के दोरान hyperlink का chain कर सकते हैं और चलते हैं बात करते हैं तो आगे मारा पास question number है 19 question 19 में Microsoft powerpoint में अधिक्तम जूम प्रतिसत क्या है कि आप Microsoft powerpoint यूज कर रहे हैं और उसमें अगर आप अधिक्तम जूम करना चाते हैं किसी भी slide को या किसी भी जो फाइल त्यार किये उसको अगर आप जूम करना चाते हैं तो कितने प्रतिसत तक highest कर सकते हैं और यहां पे हमारा option बी यहां पे हमारा option है डी 400 प्रतिसत तक Microsoft powerpoint में अधिक्तम जूम 400 प्रतिसत तक किया जा सकता है और अब हम चलते हैं बात करते हैं तो आगे मारा पास question number है 20 question 20 आगे मारे पास question number है 20 question 20 powerpoint presentation को print करने के लिए किसका परियोग किया जाता है तो यहां पे हम powerpoint presentation को अगर print करना चाते हैं तो कौन सी shortcut key है या किस key का परियोग किया जाता है और यहां पे हमारा option A control plus P से हम powerpoint के उसको print कर सकते हैं और चलते हैं तो वीडियो को like share जरूर करते रहें अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो उनको भी subscribe कर ले अब हम बात करेंगे question number 21 Question 21 में निम लेक्त में से कोन सी आपकी प्रस्तूती की मुदरित प्रती परदान करती है तो यहां पे हम बात करेंगे कि इन option में से कोन सा ऐसा option है जो मुदरित प्रस्तूती आपको परदान कर सकती है और यहां पे हमारा answer option B प्रस्तूती की मुदृत प्रती आपको परदान कर सकती है और चलते हैं बात करते हैं तो आगे मरपस कोशन नंबर है कोशन 22 में प्रस्तूती सलाइड को सेव करने के लिए किस कमांड का परियोग किया जाता है कि यदि आप प्रस्तूती सलाइड को सेव करना चाते है और उसमें अगर तो कौन सी कमांड यूज करेंगे यह पर हमारा एंस ओ Amp Q23 में Presentation को open करने के लिए किस shortcut command का परियोग किया जाता है तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं Presentation को open करना चाहते है लेकिन AC कौन सी shortcut command है जिसका उपयोग करके आप उसे open कर सकते है और यहाँ पे हमारा ensure है option A option A control plus O करके हम उस presentation को open कर सकते है sort key के मादिम से और चलते हैं बात करते हैं तो आगे मर पास question number है 24 Question 24 में सिरसक और सुर्ख्यों को के लिए किस परकार के font परदर्शन सूट है कि सिरसक जो title होता है और सुर्ख्यों जो कि उस बात को आप ज्यादा highlight या करना चाहते हैं तो आप कौन से font परदर्शन सूट कहले लेते हैं और यहां पर हमारा जो answer है यहां पर answer option A sense serif or sense serif or यह हमारा जो font परदर्शन सूट है और अब हम चलते हैं बात करते हैं तो next हमारे पास question number है 25 और question 25 जो इस वीडियो का last question है question 25 में slide show को देखने के लिए किस कुंजी का उपयोग किया जाता है कि अगर आपने slide show त्यार कर रखे है और उसको देखना चाहते हैं तो किस कुंजी का किस की का यूज करेंगे तो यहां पर हमारे पास वो की है F5 function की यह F5 है तो दोस्तों इसे के साथ में कि आप slide show को देखने के लिए F5 function की यूज करके देख सकते हैं और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद लाइक शेयर करते रहें अभी तक अपने YouTube चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो जुरूर इसको सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद